Hi everyone, I hope you are all doing good. So guys, आज हम इंटरनेट की सबसे ज़्यादा वायरल और सबसे ज़्यादा पसंद किए जाने वाली जो है वो डिज़ाइन का आज क्रिएट करेंगे, जिसे बहुत से आर्टिस्ट ने अपने पेज पे जो है वो अपलोड किया था, लेकिन बनाना किसी ने नहीं सिखाया था। तो आज हम आपको यही टेक्निक के साथ बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन बनाना सिखा रहे हैं, जो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग थी, बहुत ज़्यादा लोगों ने पसंद की थी। तो चलिए इस डिज़ाइन को हम बनाते हैं। तो यहाँ पे हम लेयर्स वाले जो है हमारे बोल्ड वाले फ्लावर्स को क्रिएट करेंगे। सबसे पहले तो हम डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ यहाँ पे बोल्ड वाले जो फ्लावर है उसे एक गैप के अंदर हम क्रिएट करेंगे। एक गैप के साथ हमें जो गैप हम क्रिएट कर रहे हैं उसके साथ अटैच करके इस तरीके की लाइंस को अटैच करके और वहाँ पे लीव्स को क्रिएट करके हमें ये डिज़ाइन को क्रिएट करना है। बस इतनी सी ही टेक्निक है इसमें। एक बार आपको इस पैटर्न को बनाने की टेक्निक समझ आ जाएगी तो आप इसे पूरे हैंड्स में भी बना सकते हो। बहुत ही ईजी है, लेकिन टेक्निक समझना ज़रूरी है। तो वापस से यहाँ पर एक और गैप के अंदर मैं यहाँ पे एक फ्लावर को क्रिएट कर रही हूँ। बोल्ड वाला फ्लावर आप अपनी मर्जी से जो है वो कोई सा भी क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो सिंपली फ्लावर है, अपनी मर्जी वाला भी फ्लावर आप क्रिएट कर सकते हो और एक ही फ्लावर को पूरी डिज़ाइन में भी रिपीट कर सकते हो। अब यहाँ पे एक लाइन को वापस मैंने दूसरे फ्लावर को एक फ्लावर के साथ हमने अटैच किया और उसके सेंटर वाले पार्ट में वापस से हाफ में बोल्ड वाला रोज़ क्रिएट कर रही हूँ। इसी तरीके से बस आपको बनाते जाना है, लेयर्स लेते जाने हैं, आपको लाइंस लेती जानी है और लाइंस के साथ आपको जो है वो अटैच करते हुए लीव्स बनाने हैं। तो देखिएगा अब मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ। यहाँ पर मैं वापस से हमारे जो फ्लावर के साथ एक लीव्स को क्रिएट कर रही हूँ। मेक श्योर करिएगा कि गैप जो है वो बहुत ज़्यादा ना रहे, गैप इवन रखना है, गैप इतना ज़्यादा भी नहीं और बहुत कम भी नहीं रखना है। एक परफेक्ट मेजरमेंट के साथ आपको गैप को जो है वो मैनेज करना है। सो, आप देख सकते हो यहाँ पे मैं छोटे से स्पाइरल भी क्रिएट कर रही हूँ। स्पाइरल इसमें बहुत ब्यूटीफुल लगेंगे because पूरी डिज़ाइन बोल्ड है, तो जहाँ पे हम छोटे छोटे जो है वो स्पाइरल बनाएंगे तो डिज़ाइन बहुत अट्रैक्टिव हो जाएगी गाइस। तो देख सकते हो बंच इतना सा बनने पर ही कितना क्यूट और ब्यूटीफुल लग रहा है। मुझे पर्सनल ये डिज़ाइन पूरी कंप्लीट होने के बाद बहुत पसंद आई है। लाइट बोल्ड सारे जो लीव्स आते हैं ना आपको, वो सारे यहाँ पे आपको जो है वो मैनेज करने ही कुछ इस तरीके से। अब सारे फ्लावर्स में जो है हम बोल्डनेस को कंप्लीट करेंगे गाइस। सो, यहाँ पे भी हम एक और लाइन को इस तरीके से अटैच करेंगे। फ्लावर्स के साथ आपको सिंपली लाइंस को अटैच करना है। जहाँ मर्जी आप फ्लावर को क्रिएट कर सकते हो, जहाँ मर्जी आप लाइंस को ड्रॉ कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि जैसे मैं क्रिएट कर रही हूँ एक एक पर्टिकुलर एलिमेंट आपका भी वैसा ही हो। जैसे मैंने कहा टेक्निक की ज़रूरत है, तो इस तरीके से बोल्ड वाले जो फ्लावर होते हैं दो फ्लावर के साथ आपको एक राउंड लाइन को अटैच करना है। अप्स एंड डाउन आप अपनी मर्जी से इसे अटैच कर सकते हो। सो, यहाँ पे लीव्स क्रिएट करने के बाद हमारा जो बंच है वो कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। बहुत ब्यूटीफुल अट्रैक्टिव लगेगा। सारे फ्लावर को हम बोल्ड कर देंगे। फ्लावर भी आप अपनी मर्जी से, जैसे मैंने बताया, आप अपनी मर्जी से भी क्रिएट कर सकते हो। एक ही फ्लावर को पूरी डिज़ाइन में भी आप रिपीट कर सकते हो। अगर बना सकते हैं आप तो डिफरेंट डिफरेंट फ्लावर भी बना सकते हैं।
As you can see कि यहाँ पे मैं वापस से इस तरीके से स्पाइरल को भी क्रिएट कर रही हूँ और इसकी जो एजिस पर मैं यहाँ पे लीव्स को कंप्लीट करूँगी। Leaves and flower, bold leaves and bold flower के साथ ही ये डिज़ाइन को कंप्लीट करेंगे। थोड़ा थोड़ा लाइट डार्क के कॉम्बिनेशन के लिए हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे स्पाइरल्स को। सो, ऊपर वाला जो पोर्शन है इस लीव्स के साथ हमारा यहाँ पे हो जाएगा कंप्लीट। थोड़ी सी शेडिंग ऐड कर दी यहाँ पे मैंने और थोड़े से हम सर्कल ऐड करके हमारे लीव्स को एंड करेंगे। अब यहाँ पे वापस से थोड़े से स्पाइरल्स को मैं क्रिएट करूँगी। सो गाइस देख सकते हो आप, डिज़ाइन बहुत ब्यूटीफुल नज़र आ रही है यहाँ पे। वापस से अब डिज़ाइन को थोड़े थंब की तरफ ले जाएंगे और वापस से राउंड क्रिएट करके इस तरीके से हाफ वाला फ्लावर हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे। सो गाइस आपको मैं सजेस्ट करूँगी कि आप पाम की डिज़ाइन में आने से पहले सबसे पहले आप थंब की डिज़ाइन को क्रिएट कर ले, because अगर आप उसके बाद आप थम्स को क्रिएट करोगे तो डिज़ाइन अगेन स्प्रेड हो जाएगी। सो, डिज़ाइन को यहाँ पे मैं बोल्ड कर चुकी हूँ और यहाँ पे छोटे छोटे से और एलिमेंट्स को हम ऐड करेंगे। वापस से यहाँ पर एक डिफरेंट स्ट्रक्चर के साथ डिफरेंट वाला फ्लावर हम यहाँ पे करेंगे क्रिएट, लेकिन उससे पहले जैसे मैंने बताया हम पहले थम्स को क्रिएट कर देंगे, अदरवाइज डिज़ाइन जो है वो स्प्रेड हो जाएगी। सो, इस तरीके से डिज़ाइन को क्रिएट कर देना है। अब हमारी जो थंब वाली डिज़ाइन है उस पर अब हमें हमारे फिलर एलिमेंट को फिल करना है। तो डायरेक्टली फिलर एलिमेंट को फिल कर सकते हो, बॉर्डर लाइन, लीव्स एक्सेट्रा, आप अपनी मर्जी से जो यहाँ पे जीनी डिज़ाइन आपको क्रिएट करनी है, इंटरेक्टेड डिज़ाइन बना लेनी है और डिज़ाइन जो है हमारी बहुत अट्रैक्टिव नजर आएगी। आप देख सकते हो, यहाँ से आप लर्न कर सकते हो। ट्रस्ट मी गाइस, बहुत ज़्यादा वायरल डिज़ाइन थी, मुझे भी एक बार तो ज़रूर से इसे ट्राई करना था, तो मैंने सोचा क्यों ना मेरे व्यूअर्स के साथ, मेरे स्टूडेंट्स के साथ मैं शेयर करूं, इसलिए इस डिज़ाइन को मैं आज बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुली आप लोगों के साथ क्रिएट कर रही हूँ। ये मेरा स्टाइल नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने हमारे प्यारे व्यूअर्स के लिए, हमारे स्टूडेंट्स के लिए डिज़ाइन को आप लोगों के लिए क्रिएट किया है, तो आप इसे रिक्रिएट ज़रूर से करिएगा। बहुत ही ट्रेंडिंग और ब्यूटीफुल डिज़ाइन है गाइज ये। सो देख सकते हो यहाँ पे spiral and leaves, spiral leaves और बोल्ड फ्लावर के साथ ही बस थोड़ी सी टेक्निक की ही ज़रूरत है और इस डिज़ाइन को आप इजीली क्रिएट कर सकते हो। इस तरीके से थोड़ा सा अरेबिक शेप लिया है, अगेन वापस एक ब्यूटीफुल बोल्ड फ्लावर क्रिएट करेंगे। थोड़े से डिफरेंट एंगल में, डिफरेंट वे में यहाँ पर मैं इस तरीके से क्रिएट कर रही हूँ। तो सेपरेटली क्या करिएगा, आप इस तरीके से बोल्ड फ्लावर को सेपरेटली प्रैक्टिस कर लीजिएगा, then आप इसे अप्लाई बाद में करिएगा एक प्रैक्टिस के बाद, तो इजीली आप क्रिएट कर पाओगे। आपको लीव्स आना ज़रूरी है, आपको बोल्ड फ्लावर आने ज़रूरी है और स्पाइरल्स बनाने ज़रूरी है। बस इन तीन चार चीज़ों से ही आप इस डिज़ाइन को कंप्लीट कर सकते हो।
सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हो अब हम फिंगर की तरफ पहुंच चुके हैं और फिंगर में हम हाफ हाफ फिंगर तक आने तक ही हमारे डिज़ाइन को क्रिएट करेंगे इस तरीके से। और थोड़े से इस तरीके से हम अरेबिक शेप ले लेंगे और ये जो बड़े हम शेप बना रहे हैं उस शेप्स में हमें जो है वो झीना वाला इंटरेक्टेड डिज़ाइन वाला काम करना है ताकि डिज़ाइन जो है लाइट डार्क के कॉम्बिनेशन के साथ एंड हो जाए। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। देख सकते हो कि डिज़ाइन कितना परफेक्ट लग रही है हमारी। अब यहाँ पे छोटे छोटे से फिलर एलिमेंट के साथ हमारे डिज़ाइन को हम बना रहे हैं। सो देख सकते हो स्पाइरल्स क्रिएट कर रही हूँ एंड अगेन स्पाइरल्स के साथ साथ थोड़े से और भी हम एलिमेंट्स को यहाँ पे ऐड ऑन करेंगे। तो ध्यान से देखिएगा कैसे बना रही हूँ मैं। तो अब यहाँ पे लीव्स को थोड़े से ऐड कर रहे हैं हम। अगेन लीव्स को बॉर्डर लाइन देके वापस से थोड़े से फिलर एलिमेंट ऐड करेंगे, फिलर एलिमेंट्स। तो इस तरीके से डिज़ाइन को कंप्लीट करते जाना है, फिंगर्स को कंप्लीट करते जाना है एंड ऑफ कोर्स एज को बोल्ड करते रहना है। सेम वे में हम सारे फिंगर के डिज़ाइन क्रिएट करेंगे। डिज़ाइन को पूरा देखिएगा।
सो, यहाँ पे लास्ट फिंगर की तरफ हम पहुँच चुके हैं एंड लास्ट फिंगर भी अब हमारी हो चुकी है कंप्लीट। और अब यहाँ पे जो हथेली में हमारा जो एक सर्कल है ना, ये वाला अरेबिक शेप, तो इसे थोड़ा सा एक्सटेंड कर देंगे ताकि जो डिज़ाइन में जो हमारी फिंगर की डिज़ाइन खाली लग रही है वो नज़र ना आए। एंड सिंपली हमारी डिज़ाइन अब कंप्लीट हो चुकी है। थोड़ा सा यहाँ पे भी जो गैप बचा है यहाँ पे भी हम थोड़ा सा फिल कर देंगे ताकि और हैवी हो जाए हमारी डिज़ाइन। इसी के साथ हमारी डिज़ाइन यहाँ पर होती है कंप्लीट। सो हमें ज़रूर से कमेंट करके शेयर करेगा कि आपको ये वायरल डिज़ाइन कैसी लगी। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में और भी अट्रैक्टिव डिज़ाइन के साथ। Thank you.